गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आप देख रहे हैं Achievementinall, मैं हूं आपके साथ नम्रता। चैनल पर नए हैं चैनल करिएगा सब्सक्राइब, वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा और अपना कमेंट ज़रूर शेयर करिएगा। आज तीज के एक दिन पहले का ये वीडियो है और मैंने गुड मॉर्निंग तो कहा, लेकिन अभी बहुत लेट हो गया है मुझे। और आपने स्टार्टिंग में देखा कि एक लड़की काम कर रही थी, बस काम करने वाले के चक्कर में परेशान हो dear. तो ये सब मैं आगे शेयर करूँगी और अब मैं पहले की तरह अपने रूटीन में आ रही हूँ।
हेलो हेलो dear, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आप सबको हैप्पी तीज, तीज तीज की ढेर सारी शुभकामनाएं। और आज हम लोग सांता इसको कहते हैं। आज ये है तीज के एक दिन के पहले का होता है और आज बहुत अच्छा अच्छा खाना पीना, दाल चावल सब्जी, चक्का बीरा पापड़ ये सब बनता है। तो अभी लगभग ग्यारह बज गया। आप आज मुझे बहुत ज़्यादा लेट हो गया और आप लोग कहिएगा रोज़ रोज़ एक ही बात मैं बोलती हूँ, तो वही काम का ही लोचा था। दस बजे तक वो नहीं आई तो फिर मैंने किसी दूसरी लड़की को बुलाया, उससे करवाया और उसके बाद वो ग्यारह बजे आई तो इतना टेंशन हुआ कि पूरा मूड ऑफ हो गया। मैंने तो गेट ही लगा दिया, उतना मुंह नहीं लगाया मैंने, लेकिन बहुत टेंशन हो गया। तो अब बिल्कुल मन मेरा टूट गया है। हालांकि जो आज काम करने के लिए आई थी, जो लड़की थी वो पढ़ती है, बोली आंटी अब मैं पढ़ाई आंटी मैं पढ़ाई करती हूँ, मुझे आप रख लीजिए। लेकिन अब एकदम काम करने वाले से मन ही उठ गया है। हर दिन नया नया नखरा, इतना नाटक होता है कि कहने का बात नहीं, समझ में कुछ नहीं आता है। अब क्या करना है, अब आएंगे मेरे हस्बैंड वही इस पर सोचेंगे क्या करना है क्या नहीं। फ़िलहाल मैंने सुबह आज दूसरे से काम करवाया है और ये चना मूंग था, इसको धो के रख दिया है, सारा काम हो गया। अब मैं अभी क्या करूँगी, सुबह मेरे हस्बैंड का आज मॉर्निंग मैंने जान के करवाया क्योंकि मुझे मेहंदी भी लगाना है, थोड़ा पार्लर भी जाना है, मुझे आईब्रो भी मैंने वही जो छठी में मैं बनवाया था फिर नहीं बनवाया है। तो मेहंदी तो मैं नहीं लगवाऊँगी क्योंकि मुझे पार्लर में दो तीन घंटा, दो घंटा कम से कम लग ही जाएगा। इतना ज़्यादा समय मैं वहाँ नहीं रह सकती और मेहंदी लगा के आऊँगी, फिर बाबू को फिटिंग कैसे कराऊँगी। देखती हूँ अगर वो घर आ जाती है लगाने तब तो मैं लगवा लूँगी, नहीं तो फिर देखती हूँ आगे क्या होता है। और वैसे अभी सुबह मैंने रोटी बनाया था इनके लिए, इनको रोटी सब्जी नाश्ता दिया था, दो रोटी पैक भी कर दिया था क्योंकि मॉर्निंग शिफ्ट है तो ये चार पाँच बजे तक आ जाएंगे। तो अभी सब्जी है, बस आटा भी मिला हुआ है, मैं रोटी बना लूँगी, रोटी सब्जी हम दोनों खा लेंगे। उसके बाद मैं खाना के प्रोसेस में बारह या एक बजे से बजे से बारह या एक बजे से खाना के प्रोसेस में लगूँगी। दाल चावल सारा चीज़ बनाऊँगी, थोड़ा लेट से बनाऊँगी क्योंकि वो लेट से आएंगे। उसके बाद देखते हैं क्या कुछ कर पाते हैं। पकवान आज हम मेरा बना हुआ नहीं चढ़ेगा, पंडित जी ने ऐसा मना किया है, देखते हैं क्या कुछ होता है। तो चलिए आप लोगों को फिर से एक बार हैप्पी तीज। जो भी चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और अपना कमेंट ज़रूर करिएगा। मेरे बेटे बे, मेरे बेटे के बर्थडे का ब्लॉग देखा कि नहीं नहीं देखा है तो ज़रूर देखिएगा। और आ, मेरे बेटे बेटा का तबीयत भी ख़राब हो गया है। बर्थडे के शाम से ही उसका तबीयत ख़राब होना शुरू हो गया था। वहीं पे उसको खांसी सर्दी धीरे धीरे फीवर भी आ गया। आज वो स्कूल भी नहीं गया है। बीमार बच्चे को देखना है अब एक छोटी है उसको पूजा पाठ सब कुछ कल मेरा फास्टिंग भी होगा। देखती हूँ अब कैसे क्या होता है। तो चलिए अब बढ़ते हैं आगे।
यहाँ पर आ, मैंने दूध गर्म होने के लिए डाल दिया है क्योंकि दूध फटने का डर रहता है और रात का जो दूध था उससे बाबू को बॉर्नविटा बना कर दे दिया तो एक किलो मैंने डाला है बाबू से मंगवाया एक किलो का क्योंकि ये मेरे पीछे पीछे ही घूमते रहता है तो इससे कुछ कुछ काम करवाते रहती हूँ नहीं तो ये क्या करता है बेटी को सुला के आती हूँ ये जाके कभी उसका गाल छू देगा कभी मुँह छू देगा बस वो नींद में उठ जाती है तो मैं भी काम नहीं कर पाती हूँ और जैसे वो सोती है तो मैं बिल्कुल लग जाती हूँ काम में। तो अभी मैंने उसका बस मसाज वगैरह नहीं किया है, बस सुबह का ही किया है, क्योंकि सुबह से ही परेशानी से किसी तरह घर साफ़ हो जाए और यहाँ पर दूध में मैं तेज़पात डाल दूँगी। अगर नहीं आने वाली, कर, करने वाली आती है तो मन में ये उम्मीद नहीं होती है कि वो आएँगी और आने वाली होती है, फ़ोन भी ना करे और गुस्सा हम लोग, हमको इतना है, हम लोगों को, मेरे हस्बैंड को भी, मुझे भी। और यहाँ पर मैंने आटा रख दिया था सुबह तो उनको नाश्ता देने के बाद और यहाँ पर मैं एक गोंद का लड्डू ले लूँगी, थोड़ा पपीता मेरा बेटा बोल रहा था पपीता खाऊँगा। पपीता और गोंद का लड्डू मैं खा लूँगी और कपड़ा वगैरह सुबह से काफ़ी मैं मतलब इंतज़ार कर रही थी, फ़ोन कई बार किया नहीं उठाई तो बहुत सारा कपड़ा धोया, फिर कपड़ा डाला क्लॉथ ड्रायर पे, क्योंकि रुक रुक के बारिश भी होती है, कभी बारिश होती है कभी नहीं होती। कम से कम एक बार फ़ोन कर देना चाहिए कि हाँ नहीं आऊँगी या लेट से आऊँगी। अब सोचिए कि अभी तक दस बजे तक मैंने इंतज़ार किया, मैंने तो साढ़े आठ बजे बुलाकर काम करवा लिया था, लेकिन दस ग्यारह बजे तक इंतज़ार किया, वो ग्यारह बजे आई जब मैं नहा रही थी। तो उनके चक्कर में आज मेरा पूरा सुबह से समय ख़राब रहा। तो इसीलिए अब मैंने फाइनल सोच लिया कि अब रखूँगी नहीं, क्योंकि अब तीज है कल तो कल भी नहीं आएगी, क्योंकि वो तीज करेगी अगले दिन तीज करके कोई भी व्रत करेगा खा पी करके कोई भी नहीं आएगा, किसी का भी शरीर है। तो अगर इतना छुट्टी लेना था, ये तो ज़रूरी था तीज और अगले दिन छुट्टी का, तो इसके पहले उनको तीन दिन छुट्टी नहीं लेना चाहिए था, लेकिन नहीं, वो समझती है कभी इनको ज़रूरत है, लेकिन अब मैं हिम्मत अपना दिखाऊंगी और अब मैं किसी को नहीं रखूँगी। मैंने सोच लिया, बस मेरे हस्बैंड ही ज़िद करते हैं नहीं अभी नहीं होगा, इस ठंडा पर पूरा तुमको अभी रखना चाहिए कम से कम छः महीने। अब बताइए हर काम करने वाले का यही नखरा है, अब किस किस से मैं उलझूँ जा करके, एक टेंशन होता है, अभी नहीं आई है तब नहीं आई है कब आएगी, उसके चक्कर में और काम में देर होता है। तो यहाँ मैंने सारा कपड़ा डाल दिया है और ये मेरा बेटा पपीता खा लेगा, मैं भी खा लूँगी और गोंद का लड्डू एक खा लूँगी। पानी पीने के बाद फिर मैं बाबू का मसाज वगैरह करूँगी, उसको नहला दूँगी और फिर दोबारा उसको सुलाकर और फिर मैं रोटी सब्जी सब्जी तो बना हुआ ही है, रोटी बना के नाश्ता वास्ता करके फिर मैं आप लोगों से मिलती हूँ।
यहाँ पर मैं सारा काम निश्चिंत करके आ गई हूँ। बेटी को भी मालिश करके नहला के सुला दिया है, बेटा को भी नहला दिया है, अपना भी नाश्ता वगैरह कर लिया था। और जब दूध चढ़ा कर गई थी तो लाइट चली गई थी तो इंडक्शन से दूध गैस पर रख दिया है जो कि अभी गर्म हो रहा है। अब मैं यहाँ पर खाना चढ़ाने आ गई हूँ तो आलू बॉयल होने दे दूँगी। और चावल जो है जब मम्मी लोग थी उसी समय बीस किलो आया था तो वही चावल चल रहा था। तो आज उनतीस तारीख है, चावल आज ख़त्म हो गया तो मैंने इनको कहा भी नहीं क्योंकि अब एक दो दिन बाद फिर सारा सामान आएगा ही तो उसी के साथ आ जाएगा। तो जो कतरनी चावल है आज उसी को बनाऊंगी, आज अच्छा बनना भी चाहिए। और जब ये चावल मैं धोने लगी तो इसके अंदर से इतनी गंदगी निकल रही थी, काला काला, मुझे लगता है कि बाबू के छठी में ये पूरा डब्बा ही नीचे चला गया था। तो उसी में से अब पता नहीं कैसे गंदगी हो गई, धोते धोते मैं बहुत मैंने धोया, परेशान हो गई। तब लास्ट में एक प्लेट में पूरा चावल को अच्छे से पानी से छान कर निकाला और फिर उधर चावल चढ़ा दूँगी, इधर आलू बॉयल होने दे दूँगी, दाल भी धो लूँगी। और अभी मुझे बगल में फल वाले की आवाज़ सुनाई दे रही है तो फल भी लेना है। अगर कुछ सामान मैं ख़रीद लेती हूँ यहाँ तो उनका टेंशन हल्का हो जाएगा क्योंकि सामान तो अभी बहुत लाना है। ये सब पर्व जो होता है अकेले करने में मन नहीं लगता है, दो चार औरतों के बीच। और हरितालिका व्रत के बुक में भी लिखा हुआ है कि मिलकर कई लोगों को मिल के करना चाहिए। दो तीन बार से तो मेरी mummy थी, पिछले बार का भी मैंने ब्लॉग शेयर किया है, इसके पिछले वाले का भी ब्लॉग शेयर किया है और और इसके पिछले वाले के पिछले वाले तीज के एक दिन पहले भी मैंने यही साड़ी पहन कर मैं गई थी मेहंदी लगवाने के लिए, वो सारा चीज़ मैंने शेयर किया था। तो आज तो इस बार तो मैं बिल्कुल अकेली हूँ और कुछ पकवान वगैरह भी नहीं बनेगा। और अब मैं चली गई हूँ फल लाने और यहाँ फल लेकर मैं आ गई हूँ।
उधर चावल चढ़ाया था, इधर आलू जल्दी से डाल दिया और दाल धोकर यहाँ पर मैंने अरहर का अरहर का दाल धोकर रखा है, कतरनी चावल, अरहर की दाल, आलू चना की सब्ज़ी बनाती हूँ, तब तक वो हरी सब्ज़ी लेकर आएँगे। लगभग तीन बज रहा है, आलू धोते धोते ही मैंने फल वाले की आवाज़ सुनी तो मैं फल लेने के लिए चली गई।
अब आप समझ सकते हैं कि साढ़े बारह, पौने एक के आसपास मैं किचन घुसी थी और तीन बज रहा है, क्योंकि इसीलिए मैंने एक बजे के आसपास से ही काम शुरू कर दिया। अब ये नहीं है कि एक बार किचन घुसूँगी और एक घंटे में सारा काम करके निकल जाऊँगी। एक चीज़ चढ़ाया, फिर मेरी बेटी उठ गई, फिर गैस बंद करी, उस काम को रोकी और कौवे की आवाज़ आप सुन रहे होंगे, कौं कौं करके मेरे बालकनी में बैठ के चिल्ला रहा है, उसकी आवाज़ भी आप लोग सुन रहे होंगे। ये भी डिस्टर्ब कर रहा है। देखिए वॉइस ओवर मैं उस रूम में नहीं कर रही थी क्योंकि बेटा भी सोया है, बेटी भी सोई है, पंखा भी चल रहा था, तो मैंने सोचा यहाँ आ जाऊँ। देखिए यहाँ कौवा परेशान कर रहा है। और उसके बाद यहाँ पर ये आटा है, आटा को रख लूँगी। बस इसीलिए दो घंटा पहले से ही मैं काम में, पहले मैं शाम में रोटी बनाती थी, अब मैं तीन बजे के बाद बिल्कुल तैयार रहती हूँ, आटा मिला कर रखती हूँ। तीन बजे के बाद मैं जैसे ही सोती है या खेलती है किसी भी समय मैं तुरंत रोटी बना लेती हूँ। और मेरे हस्बैंड ने ये कंप्रोमाइज़ कर लिया है कि कोई बात नहीं, ठंडा खाऊंगा, लेकिन ख़राब होने के डर से मैं सोचती हूँ कम से कम पाँच बजे से बनाना शुरू करूँ, इतना पहले से नहीं बनाना शुरू करूँ। इसीलिए अब एक लगातार ऐसा नहीं है कि किचन आई तो मैं सब्ज़ी रोटी बनाकर ही निकलूँगी, दाल चावल सब्ज़ी बनाकर ही निकलूँगी। एक चावल एक काम मतलब रखती हूँ, शुरू करती हूँ, फिर उसको बंद करना होता है। ये तो आप लोग भी समझते होंगे जिनको छोटा बच्चा होगा या जो छोटे बच्चे को पाल कर यहाँ तक पहुँचे होंगे, तो परेशानी तो थोड़ा सा होती है। इसीलिए जब ये चौका बर्तन सब हो जाता था थोड़ा सा लगता था चलो मदद मिल गया, लेकिन क्या किया जा सकता है, उसमें भी टेंशन है। मतलब जीवन मुश्किल से ही भरा होता है, इसी में लोग रास्ते बना कर निकलते हैं। और सारे फल वल को भी मैंने धो लिया है और कुछ बर्तन जो इकट्ठा हो रहे थे उसको भी मैंने धो लिया, क्योंकि मुझे पता है कल कोई नहीं आने वाला है, कल तो वो नहीं ही आएगी, तीज है तो। इसीलिए मैंने सारे बर्तन को जमा होते जाता है, इसको धुलते जाती हूँ, एक लगातार से करते जा रही हूँ। उसके बाद फिर यहाँ से मैं वो आएंगे, खाना पीना उनको खिला दूँगी। और फल तो धो ही लिया है, अब देखती हूँ पार्लर का क्या होता है, मैं जा पाती हूँ नहीं जा पाती हूँ। मेहंदी लगाने वाली अगर आती है तो सब ठीक है। और फिर काम तो बहुत ज़्यादा है भगवान जी के। और ये देखिए रात में का है, ये लगभग शाम के सात बज रहे हैं। ये सामान लेकर आ गए हैं, फूल पान सुपारी जनेऊ चुन्नी, जितना भी जो मैंने लिखाया था, खीरा वगैरह उनके पास नहीं था, खीना खीरा अनार वगैरह जो फल वाला था। और यहाँ पर रात का खाना पीना होने के बाद मैं भगवान जी के आगे में पोछा लगा रही हूँ। अब डलिया धोकर रखूँगी, सारा फल यहाँ लाकर रखूँगी। और ये दही वगैरह सब कुछ लेते आए हैं, जो कि हम अब कल उठ के तीन बजे सुबह उठ के हम लोगों में खाया जाता है, जिसको कि उटगना कहते हैं। आप लोगों में से बताइएगा आप लोगों में से किन किन के यहाँ होता है तो यहाँ पर सारा चीज़ मैं अरेंज कर लूँगी, जिससे कि मैं सुबह उठूँ तो मुझे परेशानी नहीं हो। और अभी तक मैंने मेहंदी नहीं लगाई है, रात के दस बज गए और देखिए समय नहीं बचा। तो डियर, इस ब्लॉग को मैं यहीं पर एंड करती हूँ। मिलूँगी मैं आपसे आगे। उम्मीद करती हूँ आप लोगों ने इंजॉय किया है। और अभी अब मैं चलूँगी मेहंदी लगाने। किचन भी मैंने पूरा पोछा लगा दिया नीचे ऊपर, ताकि कहीं जूठा सखड़ी ना हो। सुबह मैं उठूँ तो बिल्कुल साफ़ सुथरे में उठ उठूँ। तो इसी सब यही सब करने में दस ग्यारह बज गए।
रात के पौने बारह हो रहे हैं और बस एक हाथ में मैंने किसी तरह से जल्दी जल्दी मेहंदी लगाया है। अब मैं जा रही हूँ सोने और इसको धोने भी, क्योंकि फीडिंग कराना है बाबू को। तो चलिए अब कल मिलते हैं।